आइए बच्चों अब देखते हैं topic 5.2.4 The Electrostatic Analogy. यहाँ पे हम ये समझेंगे कि इलेक्ट्रोस्टैटिक और Magnetism के जो इक्वेशंस हैं उनमें बहुत सारी सिमिलैरिटीज हैं और इस वजह से हम इलेक्ट्रिक डाइपोल की एक्सिस के ऊपर और उसके इक्वेटर के ऊपर जो इलेक्ट्रिक फील्ड का इक्वेशन है उसी से सीधा ही मैग्नेटिक डाइपोल के लिए उसके एक्सिस और उसके इक्वेटर के ऊपर मैग्नेटिक फील्ड का इक्वेशन बना पाएंगे। अब सबसे पहले ये देख लेते हैं कि सिमिलैरिटी किस तरह से है। देखिए यहाँ पे मैं ले लेता हूं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, यहाँ पे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के इक्वेशन लूंगा और यहाँ पे Magnetism के इक्वेशन लूंगा। ठीक है, चलिए देखते हैं। सबसे पहला देखिए, इलेक्ट्रोस्टैटिक में हम इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए ई वेक्टर यूज करते हैं, जबकि Magnetism में हम मैग्नेटिक फील्ड के लिए बी वेक्टर यूज करते हैं, राइट। इसी तरह से आपने इलेक्ट्रिक फील्ड के इक्वेशन में देखा होगा कि आपको बार-बार one upon four pi epsilon zero मिलता है, और उसी तरह से Magnetism में आपको बार-बार mu zero upon four pi ये देखने को मिलता है। तो दरअसल देखा जाए तो वन अपॉन एप्सिलॉन जीरो ये Magnetism में इक्विवेलेंट है किसके, म्यू जीरो के, राइट। फोर पाई तो दोनों में कॉमन ही है। फिर थर्ड लिया जाए तो देखिए इलेक्ट्रोस्टैटिक में आपने डाइपोल मोमेंट पी देखी थी, इसी तरह से Magnetism में जो डाइपोल मोमेंट है इसे कहते हैं एम। इस डाइपोल मोमेंट का इक्वेशन भी इंपॉर्टेंट है। देखिए डाइपोल मोमेंट पी का इक्वेशन आपको पता है टू ए क्यू होता है, राइट, जहां पे टू ए वो डाइपोल की लेंथ है और क्यू उसका चार्ज है। अब उसी तरह से Magnetism में डाइपोल मोमेंट एम का भी इक्वेशन बनता है और वो है टू एल इंटू पी। अब जरा इसको समझ लीजिए, यहां पे ये जो पी है ना, ये पी है पोल स्ट्रेंथ, ये पी डाइपोल मोमेंट है, इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट, जबकि ये पी पोल स्ट्रेंथ है। मैं यहाँ पे लिख देता हूं कि ये है पोल स्ट्रेंथ, ठीक है, P is for pole strength, right. इसके बारे में टेक्स्ट बुक में ज्यादा डिस्कस नहीं किया है, लेकिन इसे याद रखिएगा, ये आपको हर एक जगह पे देखने को मिलेगा Magnetism में। Magnetic dipole moment M is equal to two L P, जहां पे टू एल वो मैग्नेटिक डाइपोल की या फिर कहें कि बार मैग्नेट की या सोलेनॉइड की जो भी आपने लिया हो उसकी लेंथ है, और पी उसकी पोल स्ट्रेंथ है। हम कह सकते हैं कि Magnetism में पी पोल स्ट्रेंथ वो इलेक्ट्रोस्टैटिक में चार्ज Q की तरह है, राइट। जैसे चार्ज Q से हमें इलेक्ट्रिक डाइपोल की पोल का स्ट्रेंथ कितना है पता चलता है, उसी तरह से Magnetism में P पोल स्ट्रेंथ से उसकी पोल का स्ट्रेंथ कितना है वो हमें पता चलता है। तो ये इक्वेशन भी यहाँ पे इक्विवेलेंट है। अब आगे बढ़ते हैं, फोर्थ इक्वेशन वो है टॉर्क का। अगर आपने कोई डाइपोल, इलेक्ट्रिक डाइपोल, उसे अगर आपने इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा है, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में, तो उस पे जो टॉर्क लगता है वो torque tau is equal to P cross E होता है। इसी तरह से अगर यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में अगर मैग्नेटिक डाइपोल डाल दी जाए तो उसमें जो टॉर्क लगता है वो भी torque tau is equal to M cross B से मिल जाता है। आप देख पा रहे हो कि ये इक्वेशन भी सिमिलर है। आगे बढ़ते हैं, ऐसा ही इक्वेशन है पोटेंशियल एनर्जी का। इलेक्ट्रोस्टैटिक में पोटेंशियल एनर्जी का equation U is equal to minus P dot E है, और इसी तरह से Magnetism में भी पोटेंशियल एनर्जी U का इक्वेशन आ जाएगा minus M dot B, right. यहां पे आएगा M डॉट बी, ठीक है। चलिए अब आ जाती है मेन बात। देखिए इलेक्ट्रिक डाइपोल की एक्सिस के ऊपर आर डिस्टेंस पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, जिसे मैं ई ए नाम दे देता हूं, उसका इक्वेशन है इस तरह से two P upon four pi epsilon zero and R cube. यहां पे पी यानी कि इलेक्ट्रिक डाइपोल की डाइपोल मोमेंट और आर यानी कि एक्सिस के ऊपर जो पॉइंट आपने चूज किया उसका डिस्टेंस। अब इसी तरह से अगर हम इलेक्ट्रिक डाइपोल की इक्वेटर के ऊपर या फिर कहें कि इक्वेटोरियल प्लेन के ऊपर अगर इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करें तो वो मिल जाता है इस तरह से minus P upon four pi epsilon zero R cube, right. ये ऑलरेडी डिराइव्ड इक्वेशंस हैं, लेकिन इसी इक्वेशंस को यूज करके हम एक सिमिलर इक्वेशन Magnetism के लिए बना सकते हैं। तो वो इक्वेशन बनेगा इस तरह से। देखिए मैग्नेटिक डाइपोल की एक्सिस के ऊपर जो मैग्नेटिक फील्ड है उसका इक्वेशन बनेगा B A is equal to, देखिए यहाँ पे one upon four pi epsilon zero की जगह पे आ जाएगा mu zero upon four pi, सही है। और जो टू पी है उसकी जगह पे हमें लेना पड़ेगा two M upon R cube. तो ये हो गया मैग्नेटिक डाइपोल की एक्सिस के ऊपर आर डिस्टेंस पे मैग्नेटिक फील्ड बी ए। और इसी तरह से हम मैग्नेटिक डाइपोल की इक्वेटर के ऊपर मैग्नेटिक फील्ड का इक्वेशन इस तरह से बना सकते हैं, B E is equal to minus यहां भी आएगा one upon four pi epsilon zero की जगह पे ले लेना पड़ेगा हमें mu zero upon four pi और पी की जगह पे आ जाएगा एम अपॉन आर क्यूब।
तो ये हो गया मैग्नेटिक डाइपोल की इक्वेटोरियल प्लेन के ऊपर आर डिस्टेंस पे मैग्नेटिक फील्ड का इक्वेशन। ये दो इक्वेशंस हमारे लिए खास तौर पे इंपॉर्टेंट है। मैं इसे ब्रैकेट भी कर देता हूं। ये हो गए हमारे दोनों ही इंपॉर्टेंट इक्वेशंस। तो ये थी बात Electrostatic Analogy की, यानी कि इलेक्ट्रोस्टैटिक का Magnetism के साथ कंपैरिजन। चलिए अब देखते हैं topic 5.3 Magnetism and Gauss's law. वैसे तो गाउस लॉ हम इलेक्ट्रोस्टैटिक में भी पढ़े हैं। देखिए उसके रेफरेंस में पहले एक बात कर लेते हैं यहाँ पे। This is a charge Q, you can see, and it is spreading this type of electric field in all the directions, alright. अब अगर इसमें मैं एक क्लोज सरफेस ले लेता हूं, सपोज कि यहाँ पे मैं क्लोज सरफेस रखता हूं, याद रहे कि ये एक क्लोज्ड सरफेस है, ये कोई लूप नहीं है, ये पूरा एक क्लोज्ड सरफेस है। अब देखिए इस क्लोज सरफेस में जितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन एंटर हो रही है उतनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन बाहर भी निकल जा रही है। तो ऑब्वियस सी बात है कि ऐसे में इसके साथ लिंक होने वाला total flux phi is equal to हो जाएगा जीरो, ये आपको पता है। अगर ऐसा ही कोई क्लोज सरफेस मैं यहां पे रख दूं, देखिए यहां पे मैंने क्लोज सरफेस को ऐसे रखा है ताकि ये जो चार्ज है वो क्लोज सरफेस के अंदर आ जाए। तो यहां पे आपको पता है कि इस हालत में इसके साथ लिंक होने वाला जो फ्लक्स है वो जीरो नहीं होगा, it will not be zero, because यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन सिर्फ बाहर निकल रही है, कोई भी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन अंदर नहीं आ रही है। इसलिए इस क्लोज सरफेस के साथ लिंक होने वाला जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स है वो जीरो नहीं होगा। इसके लिए हमने गाउस लॉ में फ्लक्स फाई, मोर स्पेसिफिकली कहूँ तो फाई ई, इलेक्ट्रिक फ्लक्स मैं कह रहा हूँ यहाँ पे, तो फाई ई लिख देता हूँ। तो फ्लक्स फाई ई का जो इक्वेशन था वो हमने इस तरह से लिया था, sigma E dot delta S, और इसका रिजल्ट आपको मिल रहा था as per Gauss law Q upon epsilon zero, जहां पे क्यू यानी कि जो क्लोज सरफेस है उसके अंदर का चार्ज। अब देखिए यहाँ पे क्लोज सरफेस के अंदर चार्ज क्यू है तो यहाँ पे फ्लक्स जीरो नहीं होगा, लेकिन यहाँ पे क्लोज सरफेस के अंदर कोई चार्ज ही नहीं है तो ऑब्वियसली यहाँ पे फ्लक्स जीरो हो जाता है। तो ये सारी बातें हम इलेक्ट्रोस्टैटिक में पढ़े थे, लेकिन अब यही बात हम Magnetism के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो हमें क्या रिजल्ट मिलता है ये जरा देखिए। इसके लिए सबसे पहले तो हम मैग्नेटिक फ्लक्स का इक्वेशन देख लेते हैं।
मैग्नेटिक फ्लक्स। ऑब्वियसली इसे हम फाई बी कह सकते हैं। चलिए इसके लिए ये फिगर देखिए जरा। देखिए यहाँ पे एक ऐसा यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड दिखाया हुआ है और इसमें ये क्लोज सरफेस ली हुई है और इस क्लोज सरफेस के ऊपर ये एक छोटा सा एरिया एलिमेंट लिया हुआ है और इस एरिया एलिमेंट का जो एरिया वेक्टर है वो आप जानते हो कि उस एरिया को परपेंडिकुलर ऐसे होगा, राइट। तो इस डायरेक्शन में इस एरिया एलिमेंट का यूनिट वेक्टर कैरेट एन हो जाता है। यहाँ पे ये एरिया एलिमेंट डेल्टा एस है, तो इसका मतलब ये हुआ कि वेक्टर डेल्टा एस इस डायरेक्शन में हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड बी जो है इस तरफ है और एरिया एलिमेंट डेल्टा एस इस तरफ है, तो दोनों के बीच में एंगल है थीटा। तो इस एरिया एलिमेंट के साथ लिंक होने वाला जो फ्लक्स है, मैं इसे नाम दे देता हूं लेट से delta phi, more specifically delta phi B नाम दे देते हैं। तो ये magnetic flux delta phi B जो कि इस small area element delta S के साथ लिंक है, उसका इक्वेशन इस तरह से हो जाएगा B dot delta S, right. या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हो B delta S and cos theta. अब अगर इस क्लोज सरफेस के साथ लिंक होने वाला टोटल फ्लक्स आपको चाहिए तो ऑब्वियसली हम टोटल फ्लक्स फाई बी जो है वो इन सभी एरिया एलिमेंट के फ्लक्स का समेशन लेके, एडिशन लेके कर सकते हैं। यानी कि सिग्मा ऑल, मैं यहां पे लिखता हूं sigma all delta phi B, that means you can write sigma all and here B dot delta S. और ये कितना मिलेगा पता है? ये मिलेगा जीरो। वजह बहुत सिंपल है, क्योंकि यहाँ पे ये क्लोज सरफेस लिए हमने, तो ऑब्वियसली बात है कि जितनी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस अंदर जा रही है उतनी मैग्नेटिक फील्ड लाइन इस क्लोज सरफेस से बाहर निकल रही होगी। तो जब आप सभी बी डॉट डेल्टा एस का समेशन लोगे तो यहाँ पे, यहाँ पे जो बी डॉट डेल्टा एस आएंगे वो सारे नेगेटिव आएंगे और यहाँ पे जो बी डॉट डेल्टा एस आएंगे वो सारे पॉजिटिव आएंगे। तो इस तरह से टोटल आंसर इसका जीरो हो जाता है, राइट। अब हम देखते हैं कि क्या अगर हम ये क्लोज सरफेस की जगह बदल दें या फिर जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस कर रहे हैं उसका सोर्स ही बदल दें तो क्या कुछ फर्क पड़ेगा? चलिए देखते हैं। देखिए यहाँ पे मैं एक मैग्नेट ले रहा हूं, बार मैग्नेट ले रहा हूं, आप देख पा रहे हो। ये है इसका नॉर्थ पोल और ये है इसका साउथ पोल। और आप जानते हो कि magnetic field line north pole से निकल के साउथ पोल में जाती है और मैग्नेट के अंदर साउथ पोल से नॉर्थ पोल पे जाती है। आपको ये बात याद होगी कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन हमेशा क्लोज लूप बनाती है इस तरह से। ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन नॉर्थ से निकल के साउथ में जाती है और अंदर साउथ से नॉर्थ में जाती है इस तरह से, राइट। अब अगर मैं यहां पे कोई क्लोज सरफेस ले लूं, देखिए यहां पे, तो यहां पे देखिए जितनी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसे अंदर जा रही है उतनी मैग्नेटिक फील्ड लाइन यहां से बाहर निकल रही है। तो ऑब्वियस सी बात है कि इसके साथ जो फ्लक्स लिंक होगा, टोटल फ्लक्स की बात कराऊं, वो phi B is equal to zero हो जाएगा, कोई डाउट नहीं है यहां पे। अब अगर मैं यहां पे क्लोज सरफेस डाल दूं, चलिए यहां पे डाल देता हूं इस तरह से, ऑलराइट। अगर मैं यहां पे डाल दूं, मैंने सिर्फ साउथ पोल के ऊपर इसे रखने की कोशिश की है, तो आप देखिए कि यहां भी क्या हो रहा है कि ये जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं, जो कि मैग्नेट के बाहर की मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है, वो ऐसे क्लोज सरफेस के अंदर आ रही है, राइट। उसी वक्त यहां से क्लोज सरफेस की इस सरफेस पे से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो कि मैग्नेट के अंदर है वो ऐसे बाहर जा रही है। मैंने यहाँ पे सिर्फ तीन मैग्नेटिक फील्ड लाइन शो की है जस्ट फॉर कन्वीनियंस, क्योंकि यहाँ पे ज्यादा मैं मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ड्रॉ नहीं कर पाऊंगा। लेकिन एक बात क्लियर है कि जितनी भी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस यहाँ पे एंटर हुई है उतनी ही मैग्नेटिक फील्ड लाइंस यहाँ पे मैग्नेट के अंदर साउथ से नॉर्थ में जा रही होगी। जैसे कि यहाँ पे छह मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसे बाहर से साउथ पोल पे आ रही है, तो यहाँ मैग्नेट के अंदर भी साउथ पोल से नॉर्थ पोल पे छह मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जा रही होगी। तो आप समझिए इस क्लोज सरफेस पे इतने पोर्शन में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस अंदर जा रही है और इतने पोर्शन पे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बाहर जा रही है। तो क्या होगा भाई, यहां भी फ्लक्स जो है वो जीरो हो जाएगा। Total magnetic flux phi B is equal to zero. अब आप बताइए क्या कुछ ऐसा कर सकते हैं कि जिससे क्लोज सरफेस के साथ लिंक होने वाला मैग्नेटिक फ्लक्स जीरो हो सकता है? देखिए ये रहा, ये रहा क्लोज फ्लक्स, मैं इसे यहां पे रखूं, यहां पे रखूं, यहां पे रखूं, कहीं भी रखूं, अगर मैं यहां भी रखता हूं, जैसे कि नॉर्थ पोल के ऊपर मैंने रख दिया, तो भी क्या होगा, जितनी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इस पोर्शन पे, सरफेस के इस पोर्शन पे अंदर जा रही है, उतनी मैग्नेटिक फील्ड लाइन यहां से बाहर निकल रही है। तो यहां भी इसके साथ लिंक होने वाला टोटल मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो हो जाएगा जीरो।
तो कहने का मतलब यह है कि मैग्नेटिक फील्ड में अगर आप क्लोज सरफेस डालते हो तो ऐसा कुछ भी नहीं कर सकते कि जिससे मैग्नेटिक फ्लक्स जीरो ना हो। Yes, I repeat, magnetic field के किसी भी अरेंजमेंट में आप चाहे कुछ भी कर लो, फिर भी क्लोज सरफेस के साथ, मैं यहाँ पे क्लोज सरफेस कह रहा हूं, ओपन सरफेस नहीं, क्लोज सरफेस के साथ लिंक होने वाला टोटल फ्लक्स हमेशा जीरो रहेगा। यही है गाउस लॉ मैग्नेटिक फील्ड के लिए, यही है गाउस लॉ। हम यहाँ पे लिख लेते हैं Gauss's law, the net magnetic flux through a closed surface is always zero. इसी को कहते हैं Magnetism के लिए Gauss's law. इसे इक्वेशन वाइज आप ऐसे भी लिख सकते हो, net flux, net magnetic flux phi B is equal to sigma B dot delta S, या फिर इंटीग्रेशन के फॉर्म में भी ऐसे लिख सकते हैं, integration on the close surface B dot D S and that is going to be zero. ये पूरा इक्वेशन Magnetism के लिए इंपॉर्टेंट है, इसे मैं ब्रैकेट कर देता हूं। Total flux phi B is equal to loop integration B dot D S is equal to zero या फिर sigma B dot delta S is equal to zero. अच्छा, अब ये डिस्कस कर लेते कि क्या किसी भी हाल में मैग्नेटिक फ्लक्स जीरो ना हो, ऐसा हो सकता था? आंसर है हाँ, हो सकता था, अगर हमारे पास कोई मोनोपोल होता तो, मैग्नेटिक मोनोपोल होता तो। अगर हमारे पास सिर्फ अकेला नॉर्थ पोल होता तो हम क्लोज सरफेस के अंदर नॉर्थ पोल को डाल देते और नॉर्थ पोल में से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस चारों तरफ सिर्फ बाहर निकल रही होती तो फ्लक्स जीरो नहीं होता। लेकिन ऐसा हो नहीं पा रहा, अभी तक मैग्नेटिक मोनोपोल बना नहीं पाए। मैग्नेट हमेशा डाइपोल के फॉर्म में मिलेगा। अगर आप किसी करंट का लूप बना लें या फिर आप सोलेनॉइड ले लें तो इन सभी में आपको एक नॉर्थ पोल और एक साउथ पोल ही मिलेगा। इस वजह से अगर आप क्लोज सरफेस उस मैग्नेट के आसपास या उस, अ, करंट लूप या सोलेनॉइड के आसपास कहीं भी डालोगे तो जितनी मैग्नेटिक फील्ड लाइन अंदर जा रही होगी उतनी बाहर निकलेगी, तो टोटल फ्लक्स जीरो हो जाएगा।
अगर मैग्नेटिक मोनोपोल यानी कि सिर्फ मैग्नेट का नॉर्थ पोल या सिर्फ साउथ पोल हम बना पाए तो ऐसे में मैग्नेटिक फ्लक्स जीरो हो जाएगा। लेकिन अभी तक ऐसा नहीं हो पाया है, और नहीं इसलिए हो पाया क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड लाइन हमेशा क्लोज लूप बनाती है। देखिए, इलेक्ट्रिक फील्ड में ऐसा था कि अगर हमें इलेक्ट्रिक चार्ज का मोनोपोल चाहिए, यानी कि सिर्फ पॉजिटिव चार्ज अलग से चाहिए, सिर्फ नेगेटिव चार्ज अलग से चाहिए तो मिलता है, तो वो इलेक्ट्रिक मोनोपोल बन गया। तो इस वजह से क्या होता है कि अगर आप इस मोनोपोल को, इलेक्ट्रिक मोनोपोल यानी कि चार्ज को किसी भी क्लोज सरफेस के अंदर डाल दो तो क्लोज सरफेस का टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स जीरो नहीं रहता है। लेकिन मैग्नेटिक मोनोपोल बन नहीं पाया है, इस वजह से हमें क्लोज सरफेस के साथ लिंक होने वाला टोटल मैग्नेटिक फ्लक्स हमेशा जीरो मिलता है। और याद रहे कि मैग्नेटिक मोनोपोल क्यों नहीं बन पा रहा, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हमेशा क्लोज लूप बनाती है, electric field line close loop नहीं बनाती है, लेकिन magnetic field line close loop बनाती है। तो ऑब्वियस ही बात है कि किसी पोल से मैग्नेटिक फील्ड लाइन निकलेगी तो दूसरे पोल में अंदर जाएगी। जहां से मैग्नेटिक फील्ड लाइन निकलेगी वो नॉर्थ पोल होगा, जहां पे अंदर जाएगी वो साउथ पोल होगा। तो मैग्नेटिक मोनोपोल पॉसिबल नहीं है। ऑलराइट, तो इसी के साथ ये लेक्चर हम यहाँ पे समाप्त करते हैं बच्चों। आज के इन सारे टॉपिक्स के क्वेश्चन आंसर्स की पीडीएफ की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में रख दी है, आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। Alright, so here with Anshun Baldania signing off, take care.